अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था propaganda क्या होता है। propaganda की टेक्निक्स एग्जांपल्स के साथ मैंने आपके साथ डिस्कस की थी। उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग ज़रूर देखिएगा। आज हम डिस्कस करेंगे कैसे propaganda जो है वो advertising और publicity से डिफरेंट है। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। propaganda क्या होता है? propaganda में लोगों को के ओपिनियंस को, एटीट्यूड्स को, बिलीफ्स को, परसेप्शंस को चेंज किया जाता है, मैनिपुलेट किया जाता है किसी जो किसी भी प्रोडक्ट के मुतल्लिक होते हैं, किसी भी सर्विस या ऑर्गेनाइजेशंस के मुतल्लिक होते हैं। तो इसमें क्या किया जाता है, लोगों के ओपिनियंस को मैनिपुलेट किया जाता है। लेकिन advertising में क्या होता है, ये जो होता है advertising, ये नॉन पर्सनल पेड communication होती है जिसमें मल्टीमीडिया मेथड का इस्तेमाल करते हुए किसी भी प्रोडक्ट को, सर्विस को प्रमोट किया जाता है। कस्टमर्स को परसुएट करने के लिए डिफरेंट मेथड्स का इस्तेमाल किया जाता है ताकि पोटेंशियल कस्टमर को परसुएट किया जा सके और प्रोडक्ट को सेल किया जा सके। publicity क्या होती है? publicity किसी भी कंपनी या प्रोडक्ट के मुतल्लिक इंफॉर्मेशन देते देती है, ठीक है, पर्सनल या नॉन पर्सनल मीन से, और ये अनपेड होती है, मतलब ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी वगैरह पे नहीं करते और सोर्स भी आइडेंटिफाइड नहीं होता। नेक्स्ट देखें एम्स। तो एम्स में सबसे पहले propaganda का क्या एम होता है? propaganda का एम होता है सिर्फ मैसेज को स्प्रेड आउट किया जाता है, इसमें सेलिंग का कोई क्वेश्चन नहीं होता। लेकिन advertising में क्या होता है, इसमें लार्जेस्ट पॉसिबल मार्केट तक प्रोडक्ट को सेल किया जाता है। और publicity में क्या होता है, publicity में पब्लिक ओपिनियन को इन्फ्लुएंस किया जाता है किसी भी चीज़ के फेवर में। नेक्स्ट देखें Objectives. ऑब्जेक्टिव में सबसे पहले propaganda के ऑब्जेक्टिव है किसी भी स्पेसिफिक पॉलिटिकल, सोशल या आइडियोलॉजिकल एजेंडा के लिए लोगों के बिलीफ, एटीट्यूड और बिहेवियर को इन्फ्लुएंस किया जाता है, इसका ये मकसद होता है। advertising का क्या मकसद होता है, इसमें आइडिया को, सर्विस को या प्रोडक्ट को सेल किया जाता है और प्रमोट किया जाता है, ऑडियंस को परसुएट किया जाता है। लेकिन publicity में क्या होता है, इसमें पॉजिटिव अटेंशन जनरेट की जाती है, अवेयरनेस दी जाती है किसी भी पर्सनस के लिए, किसी भी प्रोडक्ट के मुतल्लिक या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के मुतल्लिक क्या किया जाता है, अवेयर किया जाता है लोगों को, पॉजिटिव अटेंशन जनरेट की जाती है। इसके बाद Payment मेथड देखें तो propaganda में जो गवर्नमेंट या ऑर्गेनाइजेशन होती है वो पे करती है और कभी कभार कोई Payment मेथड नहीं होता propaganda में। और advertising में क्या होता है, ये पेड एक्टिविटी होती है, इसमें पे किया ही जाता है, ये पेड ही होती है। लेकिन जो publicity होती है ये फ्री ऑफ कॉस्ट होती है और सम टाइम पे किया भी जाता है। मतलब अगर न्यूज़पेपर में कोई प्रेस रिलीज़ हम करवा रहे हैं, पब्लिश करवा रहे हैं, तो उसके लिए पे करेंगे, ठीक है। तो कभी कभार जो होता है पे किया जाता है, लेकिन ज़्यादातर फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, जिसका जो मकसद होता है वो होता है कंपनी की प्रोडक्ट को पॉपुलर करना कंज्यूमर के सामने, कॉमन मैस के सामने। तो ये छोटा सा लेक्चर था हमारा, इसी पे हमारी वीडियो ख़त्म होती है। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इंशाल्लाह। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें वीडियो को। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।